दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition news में। तो जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं, UP BOARD की पल पल की अपडेट आपके अपने चैनल Competition News के माध्यम से आप लोगों को देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों इस समय की बहुत बड़ी खबर आप लोगों को बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, UP BOARD के छात्रों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। दो जून की बड़ी खबर आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। पूरी और बड़ी खबर दोस्तों आप लोगों को दिखाने से पहले एक पोल का रिजल्ट भी दोस्तों आप लोगों को दिखाना चाहते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, जैसे ही सीबीएसई की बारहवीं की परीक्षा रद्द की गई उसके बाद दोस्तों हमारे चैनल के माध्यम से एक पोल कंडक्ट किया गया, जहाँ पे दोस्तों पूछा गया कि UP BOARD की बारहवीं के छात्रों को क्या करना चाहिए। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लगभग सत्ताईस सौ जो स्टूडेंट्स है दोस्तों UP BOARD के, उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो मेजोरिटी है यानी कि इक्यानवे प्रतिशत दोस्तों जो स्टूडेंट है वो चाहते हैं कि उन्हें प्रमोट कर देना चाहिए और परीक्षा होनी चाहिए। केवल नौ फीसदी दो दोस्तों जो स्टूडेंट है वो चाहते हैं कि केवल परीक्षा होनी चाहिए। तो जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं, हमारे चैनल के माध्यम से बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी प्रूफ के साथ में आप लोगों को दी जाती है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आज ही का ये दैनिक जागरण है, फ्रंट पेज की खबर आप लोगों को बताने वाले हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दो जून 2021 लखनऊ से प्रकाशित होने वाला ये है दोस्तों दैनिक जागरण। पूरी और बड़ी खबर आप लोगों को दिखाने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो UP BOARD की पल पल की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं सीबीएसई की बारहवीं की परीक्षा रद्द हो गई है और UP BOARD के विषय में एक महत्वपूर्ण और सबसे बड़ी खबर आप लोगों को बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़ी खुशखबरी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं UP BOARD ने भी कर रखी है तैयारी, इंटर की परीक्षा निरस्त होनी तय। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो परीक्षा है उसका यहाँ पे निरस्त होना तय माना जा रहा है। और उप मुख्यमंत्री जी दोस्तों यहाँ पे कह रहे हैं कि जल्द ही दोस्तों मुख्यमंत्री जी के साथ में बैठक की जाएगी और जो इंटरमीडिएट की परीक्षा है उस पर फैसला किया जाएगा। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं UP BOARD की प्री बोर्ड और ग्यारहवीं परीक्षाओं का ब्यौरा दोस्तों पहले ही UP BOARD के द्वारा मांगा जा चुका है। अट्ठाईस मई दोस्तों इसकी लास्ट डेट थी, यानी कि प्रमोट करने की दोस्तों तैयारी यहाँ पे चल रही है इंटरमीडिएट के जो स्टूडेंट हैं उन्हें भी। और यहाँ पे पूरी खबर आप लोगों को दिखा देते हैं क्या है पूरी खबर। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सीबीएसई की बारहवीं की परीक्षा रद्द होने के फैसले के बाद अब UP BOARD की जो इंटर की परीक्षा है वो भी रद्द होना तय है। अब जल्द ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी UP BOARD की बारहवीं की परीक्षा के संबंध में बैठक करके निर्णय लेंगे। वैसे UP BOARD ने मई में ही इंटर के परीक्षार्थियों को प्रमोट करने की तैयारी कर ली थी। सचिव ने बाईस मई को ही सभी कॉलेजों से कक्षा बारह के प्री बोर्ड और ग्यारहवीं के छमाही और वार्षिक परीक्षा के अंक मांगे थे। तो हो सकता है दोस्तों आप लोगों को इसी के आधार पर प्रमोट किया जाए। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो उप मुख्यमंत्री हैं दोस्तों, जो हमारे उत्तर प्रदेश के शिक्षा मंत्री भी हैं, डॉक्टर दिनेश शर्मा जी ने बताया कि UP BOARD की इंटरमीडिएट के विद्यार्थियों की परीक्षाएं जुलाई के दूसरे हफ्ते में प्रस्तावित हैं, लेकिन जल्द ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय बैठक कर निर्णय लिया जाएगा। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अंतिम निर्णय लिया जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को बता दें, अगर इंटर के छात्रों का प्रमोशन होता है तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लगभग लगभग दोस्तों 26 लाख विद्यार्थियों को फ़ायदा होगा और कुल मिला के दोस्तों जो हाई स्कूल के जो विद्यार्थी हैं उन्हें पहले ही यहाँ पे प्रमोट कर दिया गया है। लगभग 30 लाख विद्यार्थी दोस्तों UP BOARD के हैं जो हाई स्कूल में पढ़ते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों छप्पन लाख विद्यार्थियों को दोस्तों प्रमोशन मिल सकता है। फिलहाल दोस्तों वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आप लोगों को हर अपडेट मिल सके। जय हिंद, जय भारत।